हिंदू धर्म में एकादशी व्रत का अपना महत्वपूर्ण स्थान है। हर साल में लगभग 24 एकादशी व्रत पड़ते हैं, लेकिन एक एकादशी ऐसी भी आती है जिसका व्रत रखने से साल भर की सभी एकादशियों का शुभ फल प्राप्त होता है और इसे निर्जला एकादशी के नाम से जाना जाता है, जो हर साल ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पड़ता है। सभी प्रकार की कामनाओं को पूर्ण करने वाले इस व्रत में पानी पीना भी वर्जित होता है, इसलिए इसे निर्जला एकादशी व्रत के नाम से जाना जाता है। इस बार एकादशी तिथि 17 जून सोमवार सुबह चार बजकर चौवालीस मिनट से लग रही है और 18 जून मंगलवार को सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट पर समाप्त होगी। जब भी एकादशी की तिथि दो दिन तक पड़ती है तो ऐसे में बहुत सोच समझकर ही आपको उपवास रखना चाहिए और इस बार 18 जून मंगलवार को ही एकादशी का व्रत रखा जाएगा। हालांकि बहुत से लोग जिस दिन एकादशी तिथि लगती है उसी दिन व्रत रख लेते हैं, लेकिन इस बार का एकादशी व्रत यदि आप 17 जून को रखना चाहती हो तो 18 जून को आप दोपहर 1 बजे से पहले व्रत का पारण नहीं कर सकते, क्योंकि द्वादशी तिथि के दिन उस समय तक हरिवासर रहेगा। द्वादशी तिथि 18 जून मंगलवार को सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट से शुरू होगी। इसी के साथ हरिवासर का समय शुरू हो जाएगा और 19 जून बुधवार को सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर द्वादशी तिथि समाप्त होगी। हरिवासर द्वादशी तिथि के प्रथम एक चौथाई पहर को कहते हैं और 18 जून मंगलवार को दोपहर 12 बजे तक हरिवासर समाप्त हो जाएगा। जो लोग 18 जून को व्रत पारण करना चाहते हो उन्हें 1 बजे से 3 बजे के बीच में पारण करना होगा। इससे पहले आप जल या अन्न ग्रहण नहीं कर सकते, इसलिए आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप 18 जून को ही व्रत रखें और 19 जून बुधवार को व्रत का पारण किया जाएगा सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से सात बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच में। जब भी एकादशी दो दिन होती है तो ऐसे में जिस दिन सूर्योदय से पहले एकादशी और सूर्योदय के बाद द्वादशी भी लग रही हो उसे शुद्ध और दूजी एकादशी कहते हैं। सभी वैष्णव जनों को इसी दिन व्रत रखने की सलाह दी जाती है और गृहस्थ जन भी इस दिन उपवास रख सकते हैं। तो आपको आपके इस प्रश्न का उत्तर तो मिल गया होगा कि आपको इस बार निर्जला एकादशी का व्रत कब रखना चाहिए। अब सुनिए एकादशी व्रत की कथा। निर्जला एकादशी व्रत की पौराणिक कथा के अनुसार श्री सूत जी महाराज शौनक आदि ऋषियों को कथा सुनाते हुए कहने लगे, हे ऋषियों, अब सभी व्रतों में सबसे श्रेष्ठ, सर्व एकादशियों में सबसे उत्तम निर्जल एकादशी की कथा भी सुनो। एक बार पांडव पुत्र भीमसेन ने वेद व्यास जी से पूछा, हे महाज्ञानी पितामह, मेरे चारों भाई युधिष्ठिर, अर्जुन, नकुल, सहदेव और मेरी माता कुंती तथा मेरी पत्नी द्रौपदी एकादशी के दिन कभी भी भोजन नहीं करते। वे मुझे भी सदा ऐसा ही करने को कहते हैं। मैं उनसे कहता हूँ कि मुझसे तो भूख सही नहीं जाती। मैं दान और विधिवत भगवान की पूजा आराधना करूंगा, सो कृपा पूर्वक मुझे ऐसा कोई उपाय बताइए मुनिवर कि उपवास किए बिना मुझे एकादशी के व्रत का फल प्राप्त हो सके।
तो व्यास जी बोले, हे भीमसेन, अगर तुम नरक को बुरा और स्वर्ग को अच्छा समझते हो और अंत में मोक्ष की कामना भी रखते हो तो दोनों पक्षों की एकादशी को भोजन मत करो। व्यास जी की बात सुनकर भीम ने फिर से निवेदन किया, हे महामुनि, जो कुछ भी मैं कहता हूँ वो सुनिए। यदि दिन में एक बार भोजन ना मिले तो मुझसे नहीं रहा जाता। मैं इस स्थिति में कैसे उपवास करूं? मेरे उदर में वृक नामक अग्नि का वास है और बहुत सारा भोजन करने से ही मेरी भूख शांत होती है। मुनिवर, आप कृपा करके कोई ऐसा व्रत बताइए जिससे विधि पूर्वक करके मैं स्वर्ग को प्राप्त कर सकूं। वह निश्चय करके मुझसे कहिए जिससे मेरा भी कल्याण हो सके। भीमसेन की परेशानी समझकर व्यास जी कहने लगे, भीमसेन, मनुष्यों के लिए सर्वोत्तम वेद का धर्म है, किंतु कलयुग में भी उस धर्म पर चलने की शक्ति किसी में नहीं है। इसलिए थोड़े धन और थोड़े कष्ट से होने वाला बहुत सरल उपाय जो कि पुराणों में भी लिखा है, वो मैं तुम्हें बताता हूँ, ध्यान से सुनो। दोनों पक्षों की एकादशी में जो मनुष्य भोजन नहीं करते वे कभी नरक को नहीं जाते। इन वचनों को सुनकर महाबली भीमसेन पहले तो पीपल के पत्ते की तरह कांपने लगे, फिर डरते हुए बोले, हे पितामह, मैं उपवास करने में बिल्कुल असमर्थ हूँ, इसलिए हे प्रभु, निश्चय करके बहुत फल देने वाला एक ही व्रत मुझसे बताइए। तो व्यास जी फिर बोले, हे भीमसेन, वृष मिथुन राशि के सूर्य में ज्येष्ठ मास में शुक्ल पक्ष में जो एकादशी होती है उसका निर्जला व्रत यत्न पूर्वक करना उचित होगा। स्नान और आचमन करने से जलपान वर्जित, केवल एक घूंट जल से आचमन करें, अधिक पीने से व्रत खंडित हो जाता है। एकादशी के सूर्य उदय से लेकर द्वादशी के सूर्य उदय तक जल ग्रहण ना करें और ना भोजन करें तो बिना परिश्रम ही सभी द्वादशी युक्त एकादशियों का फल प्राप्त हो जाता है। द्वादशी को प्रातःकाल स्नान करके स्वर्ण और जल ब्राह्मणों को दान करें, फिर ब्राह्मणों सहित खुद भी भोजन करें। हे भीमसेन, इस विधि से व्रत करने से जो फल मिलता है वह सुनो। सारे वर्ष में जो एकादशी आती है उन सब का फल निस्संदेह केवल इस एकादशी के व्रत से प्राप्त हो जाता है। शंख चक्र गदाधारी भगवान विष्णु स्वयं मुझसे ये कहते हैं कि सब कुछ त्याग कर केवल मेरी शरण में आ जाओ। और सुनो भीमसेन, एकादशी का व्रत निराहार करने से मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है। सभी प्रकार के तीर्थों और सभी प्रकार के दानों में जो फल प्राप्त होता है वह सब इस एकादशी के व्रत से ही प्राप्त हो जाता है। कलयुग में दान देने से भी ऐसी सद्गति नहीं होती। अधिक क्या कहूँ भीमसेन, ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की एकादशी को जल और भोजन ना करें। हे वृकोदर, इस एक व्रत से जो फल मिलता है उसे सुनो। सब एकादशी व्रतों से जो धन धान्य और आयु आरोग्यता आदि की वृद्धि होती है वे सब फल निस्संदेह इस एकादशी के व्रत से प्राप्त हो जाते हैं।
हे नरसिंह भीम, मैं तुमसे सत्य कहता हूँ कि इसके करने से अति भयंकर काले पीले रंग वाले यमदूत भय देने वाला दंड और फांसी सहित उस मनुष्य के पास कभी नहीं आते, बल्कि भगवान विष्णु के देवदूत उन्हें आकर स्वर्गलोक को लेकर जाते हैं। तब इस प्रकार वेदव्यास जी के कहने पर भीमसेन ने भी इस एकादशी का व्रत किया था, जिसके कारण इस एकादशी का नाम भीमसेनी एकादशी पड़ गया। निर्जला एकादशी का व्रत रखने वाले भक्तों को एकादशी के दिन प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करना चाहिए और इस दिन आप ब्रह्म मुहूर्त से पहले पहले भरपूर मात्रा में जल का सेवन भी कर सकते हैं। उसके बाद ब्रह्म मुहूर्त में आप उठकर स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद भगवान की पूजा करें, व्रत का संकल्प लें और द्वादशी तिथि को ही फिर आपको शुभ मुहूर्त में, निर्धारित मुहूर्त में व्रत का पारणा करना होता है। एकादशी के दिन आप भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करें, हरे कृष्णा महामंत्र का जाप करें, तुलसी माता की पूजा करें। इस दिन लड्डू गोपाल जी को भी अन्न का भोग ना लगाकर केवल फलों का भोग लगाना चाहिए। मंदिर में एक मिट्टी के कलश में जल भरकर उसके ऊपर पूर्ण पात्र रखकर उसमें शक्कर रखें, कुछ दक्षिणा रखें और इस जल से भरे घड़े का दान आपको किसी योग्य व्यक्ति को दान में दे देना चाहिए। एकादशी के दिन आप स्वयं निर्जल रहकर जल का दान यदि करते हैं तो आपको समस्त 24 एकादशी व्रतों का पुण्य प्राप्त हो जाता है। जल के अलावा आप इस दिन फलों का, गर्मी में काम आने वाली वस्तुओं का, जैसे पंखा, छतरी, चप्पल आदि का दान कर सकते हैं। आप आज के दिन अपने पितरों के नाम से शाम के समय एक दीप जरूर जलाएं। शाम की पूजा भी विधि विधान से करें। ध्यान रखें, बिना मंत्रों के जाप के या बिना कथा के व्रत अधूरा रहता है, तो सुबह और शाम दोनों ही समय आपको व्रत की कथा पढ़नी या सुननी चाहिए। अगले दिन निर्धारित मुहूर्त में व्रत का पारणा करने से पहले आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठकर या सूर्योदय से पहले उठकर विष्णु भगवान की एक बार फिर से पूजा करनी चाहिए। दान में दी जाने वाली सामग्री जिनमें आप तिलों का और हल्दी का दान इस दिन विशेष रूप से करें। आपको मंदिर में दान दक्षिणा रखने के बाद किसी योग्य व्यक्ति को अपने घर पर आमंत्रित करके या किसी योग्य पुजारी जी को अपने घर पर या वैष्णव जन को अपने घर पर आमंत्रित करके उन्हें भोग प्रसाद देकर दान दक्षिणा देकर संतुष्ट करने के बाद व्रत का जो पारण मुहूर्त आपको बताया गया है उसमें स्वयं व्रत का पारण करना चाहिए। व्रत का पारण करते समय आपको अपने हाथ में जल और तुलसी पत्र रखकर उसी से व्रत का पारण करना होता है। इसके बाद आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में लिक्विड चीज़ों का सेवन कर सकते हैं, जैसे कि आप दूध या जल का सेवन करें। एक साथ बहुत अधिक मात्रा में आप जल या दूध या कोई भी लिक्विड चीज़ ना लें। थोड़ी-थोड़ी मात्रा में आप जल आदि का सेवन करें और उसके कुछ समय के बाद आप हल्का-फुल्का भोजन ग्रहण कर सकते हैं।
ध्यान रखें, स्वयं भोजन ग्रहण करने से पहले आप गौ माता के लिए गौग्रास जरूर निकाल कर रखें। अपनी छत पर चिड़ियों के लिए दाना और पानी भी निकाल कर रखें। काली चींटियों को आटा शक्कर मिलाकर डालें। इस प्रकार से निर्जला एकादशी व्रत का पारणा किया जाता है।
अब सुनिए एकादशी माता की आरती।
ओम जय एकादशी माता, मैया जय एकादशी माता। विष्णु पूजा व्रत को धारण कर शक्ति मुक्ति पाता। ओम जय एकादशी माता। तेरे नाम गिनाऊं देवी भक्ति प्रदान करनी, गण गौरव की देनी माता शास्त्रों में वरनी। ओम जय एकादशी माता। मार्ग शीर्ष के कृष्ण पक्ष की उत्पन्ना विश्वतारिणी जनमी, शुक्ल पक्ष में हुई मोक्षदा मुक्तिदाता बन आई। जय एकादशी माता। पौष के कृष्ण पक्ष की सफला नामक है, शुक्ल पक्ष में होए पुत्रदा आनंद अधिक रहे। ओम जय एकादशी माता। नाम षट तिला माघ मास में कृष्ण पक्ष आवे, शुक्ल पक्ष में जया कहावे, विजय सदा पावे। जय एकादशी माता। विजया फागुन कृष्ण पक्ष में शुक्ला आमल की, पाप मोचनी कृष्ण पक्ष में चैत्र महाबल की। ओम जय एकादशी माता। चैत्र शुक्ल में नाम कामदा धन देने वाली, नाम बरूथनी कृष्ण पक्ष में वैशाख महावाली। ओम जय एकादशी माता। शुक्ल पक्ष में होए मोहनी अपरा ज्येष्ठ कृष्ण पक्षी, नाम निर्जला सब सुख करनी शुक्ल पक्ष रखी। जय एकादशी माता। योगिनी नाम आषाढ़ में जानो कृष्ण पक्ष करनी, देव शयनी नाम कहायो शुक्ल पक्ष धरनी। जय एकादशी माता। कामिका श्रावण मास में आवे कृष्ण पक्ष कहिए, श्रावण शुक्ला होए पवित्रा आनंद से रहिए। जय एकादशी माता।
अजा भाद्रपद कृष्ण पक्ष की परिवर्तनी शुक्ला, इंद्रा आश्विन कृष्ण पक्ष में व्रत से भव सागर निकला। जय एकादशी माता। पापांकुशा है शुक्ल पक्ष में आप हरन हारी, रमा कार्तिक में आवे सुखदायक भारी। ओम जय एकादशी माता। देवोत्थानी शुक्ल पक्ष की दुख नाशक मैया, पावन मास में करु विनती पार करो नैया। ओम जय एकादशी माता। परमा कृष्ण पक्ष में होती जन मंगल करनी, शुक्ल पक्ष में होए पद्मिनी दुख दारिद्र हरनी। ओम जय एकादशी माता। जो कोई आरती एकादशी की भक्ति सहित गावे, जन गुर्दिता स्वर्ग का वासा निश्चय वह पावे। ओम जय एकादशी माता, मैया जय एकादशी माता, ओम जय एकादशी माता।
ये थी आज की वीडियो। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।